हेलो फ्रेंड्स, Raleigh Commission को हम ऑलरेडी डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं, बट आज की इस वीडियो में हम लोग Raleigh Commission के Mindmap को देखेंगे। हम देखेंगे कि ये कमीशन क्यों बनाया गया, ये क्या था, इसकी क्या रिकमेंडेशन थी और इसे कब बनाया गया। तो शुरुआत करते हैं व्हेन से। इस कमीशन को बनाया गया था 1902 में। इसे इंडियन यूनिवर्सिटीज़ कमीशन कहा जाता है और इसे बनाया गया था क्योंकि इंडिया में सेकेंडरी एजुकेशन बहुत ही तेज़ी से एक्सपेंड हो रही थी और ये इसलिए एक्सपेंड हो रही थी क्योंकि हंटर कमीशन ने रिकमेंड किया था liberal grants in aid system को, और इसकी वजह से सेकेंडरी एजुकेशन ना सिर्फ तेज़ी से एक्सपेंड हो रही थी बल्कि उसकी क्वालिटी भी डिटीरियोरेट हो रही थी। इस कमीशन ने अपनी रिकमेंडेशन में कहा कि यूनिवर्सिटी सीनेट साइज़ को रिड्यूस कर देना चाहिए, सीनेट मेंबर्स के टेन्योर को फिक्स कर देना चाहिए। इसी के साथ साथ बेटर कंट्रोल के लिए यूनिवर्सिटी सीनेट मेंबर्स में कुछ मेंबर्स को नॉमिनेट किया जाना चाहिए और साथ ही साथ गवर्नमेंट के पास वीटो पावर होनी चाहिए यूनिवर्सिटी रेगुलेशंस को कंट्रोल करने के लिए। इनकी नेक्स्ट रिकमेंडेशन में इन्होंने कहा कि कॉलेजेस के एफिलिएशन के लिए जो रूल्स हैं उनको और ज़्यादा टाइटन किया जाना चाहिए और साथ ही साथ पीरियोडिक इंस्पेक्शन भी होना चाहिए। इससे क्वालिटी ऑफ एजुकेशन काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव हो सकेगी। तो ये था Raleigh Commission का Mindmap. आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं Bookstawa के टेलीग्राम चैनल से, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और अगर आप Raleigh Commission को डिटेल में समझना चाहते हैं तो इसके ऊपर Bookstawa चैनल पर ऑलरेडी एक वीडियो अवेलेबल है, आप उसको भी देख सकते हैं। Thank you so much for watching and supporting Bookstawa.